शेमा दोब रेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे हैपेटेटिस B के उपचार और किन सावधानिया को आपको बरती है ताकि आपको हेपेटेटिस B नहीं हो अब बात करते हैं हेपेटेटिस B के इलाज कैसे किया जाए इसके बीमारी से बचने का सबसे अच्छा उपाय है कि अधिक सावधानिया इसके लाव मैं उसको उप्चार आपको बता देता हूं आपको जो हेपेटेटिस B हो जाए तो आपको अधिक से अधिक आराम की ज़रू डॉक्टर से बिल्कुल पूछ क्या दवाई खेंगे धीले और हलके कपड़े पहने और जितना हो सके ठंडे वादर बरन मिलें गरम पानी से नहानी से बचें वरना इसे शरील में खुझली हो सकती है प्रूनिक चर्ण की अवस्था में अगर छे महिने के बाद भी विमारी ना जाये तो इसका असर लीवर या कलेजे पर पड़ता है अगर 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 लीवर सही से कारण कर रहा है तो पहले उप्चार में दवाई दी जाती है जिसे पेगें टेर फेरोन अलफा टू कहते हैं अगर लीवर सही से काम नहीं कर रहा हो तो पेजन ट्रिफोना अलफा टू कभी असर देखने नहीं मिलता है तो आपको डॉक्टर अपने एंटिवाइरल दवाईया देंगे हैपेटेटिस की कुछ दवाईया आपको आलसी, उल्टी और जी मचलाने जैसे साइड एफेक्स दे सकते हैं इसमें आपको कुछ सावधानिया बनतने के जरूत है कि असरचित यौर सम्मंद से बचें इंजेक्शन जो कि पहले से किसी और मरीज के उपचार में काम आई हो उन इंजेक्शन से बचें रीजर और तूथप्रश को भी साजानिंग करें संतुलिस्त और स्वस्त भोजन खाएं शराप और दूसरे नशीली पदार्थों का सेवन बंद करतें अगर कोई महिला गरववती है तो उसे जल्द ही डॉक्टर की मदद लेनी चीए तो यह सब हैं जो साभानी पर दतनी चीए और जो उसके उपाए हैं यह उपाए आप सेम इस्तमान कर सकते हैं जो मैंने अपने वीडियो में डाले हैं पीलिया की उपाए वो सब सारी उपाए अपकर सकते हैं तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पे सब्स्ट्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद